अब देखिए अपना जो dbms जो सिलेबस है उसका पहला जो टॉपिक है वो है ER Diagram, और ER Diagram के टॉपिक को हम लोग समझ रहे हैं। और के लिए देखिए सबसे पहली जो बात है कि ER Diagram जो है उससे रिलेटेड एम सी क्यू भी क्या बन सकते हैं वो भी हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे। अब देखिए सबसे पहली बात तो history of E R diagram की अगर बात किया जाए तो ER Diagram क्या एक विजुअल टूल है जो कि रिप्रेजेंट करता है ईआर मॉडल को, और पीटर चैन ने नाइनटीन सेवेंटी वन में ER Diagram को बनाया था। उसमें क्या बनाया था, एंटिटी और स्ट्रॉन्ग एंटिटी थी, वीक एंटिटी थी, जिसको इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो देखिए डायग्राम जो है उसको मैं पॉइंट आउट कर देता हूँ। इस तरह से डबल रेक्टेंगुलर के द्वारा वीक एंटिटी को दिखाया जाता है, ओवल शेप के द्वारा एट्रीब्यूट को दिखाया जाता है। जब डबल ओवल शेप होते हैं तो मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट होते हैं। इसी तरह से ये रिलेशनशिप के लिए हो गया, ये वीक रिलेशनशिप के लिए हो गया। ये सारे ईआर मॉडल के नोटेशन। ईआर मॉडल जो है वो किसी भी एंटिटीज को आइडेंटिफाई करने का काम करता है, रिप्रेजेंटेशन करना होता है डेटाबेस को। एक तरह से आप ये समझे कि जब भी आप डेटाबेस बनाने वाले हैं तो उससे पहले आपको डीएफडी डायग्राम और उसके बाद में ER Diagram बनाना होता है। तो ER Diagram एक तरह से स्ट्रक्चरल फॉर्मेट है डेटाबेस का, जो ओवरऑल जो भी लॉजिकल स्ट्रक्चर है उसको ये रिप्रेजेंट करता है ग्राफिकली। रियल वर्ल्ड की जो भी मॉडलिंग हो रही है, जो भी हमारे डेटाबेस यूज आ रहे हैं उसके बारे में ये बताता है। तो क्वेश्चन देखिए क्या बन सकता है, रियल वर्ल्ड मॉडलिंग में कौन सा मॉडल यूज आता है, लॉजिकल स्ट्रक्चर कौन दिखाता है, ग्राफिकली कौन सा रिप्रेजेंटेशन करता है, और ER Diagram किस प्रकार का फॉर्मेट है, स्ट्रक्चरल फॉर्मेट है। ये सारे उसके एम सी क्यू हो गए। अब देखिए पहला जो क्वेश्चन है, which of the following gives a logical structure of the database graphically. इसमें से कौन सा है जो डेटाबेस का लॉजिकल स्ट्रक्चर ग्राफिकली दे रहा है? तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए, एंटिटी रिलेशनशिप डायग्राम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, entity set that does not have sufficient attribute to form a primary key is termed. ये कह रहा है कि ऐसा एंटिटी सेट कौन सा है जो सफिशिएंट एट्रीब्यूट जो है प्राइमरी की बनाने के टर्म के रूप में यूज नहीं होता है। तो साथ साथ में जैसे अपन ने ये टॉपिक कर लिया, अब इससे रिलेटेड दो चार एम सी क्यू हम लोग कर रहे हैं, तो इसका जवाब आपके अकॉर्डिंग जो भी होगा कमेंट बॉक्स में आप लिखेंगे, और जवाब क्या होगा, सी आपका जवाब होगा। सी का मतलब वीक एंटिटी सेट, क्योंकि weak entity set primary key नहीं रखता है, और अगर आप वीक एंटिटी सेट के साथ प्राइमरी की जोड़ देते हैं तो वो स्ट्रॉन्ग एंटिटी सेट बन जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, for a weak entity set to be meaningful, अगर वीक एंटिटी सेट को मीनिंगफुल बनाना है तो it must be associated with another entity set called the. अगर वीक एंटिटी सेट को मीनिंगफुल बनाना है तो उसको दूसरे एंटिटी सेट के साथ जोड़ना पड़ता है। Identifying set, owner set, neighbour set या स्ट्रॉन्ग एंटिटी सेट। आपका जवाब क्या होगा कमेंट बॉक्स में आप लिखेंगे, जवाब होगा ए। ए का मतलब आपका क्या था, आइडेंटिफाइंग सेट आपका इसका सही जवाब रहेगा।
नेक्स्ट देखिए, वीक एंटिटी सेट को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। मैंने आपको शुरू में डायग्राम बताए थे, और अंडरलाइन के द्वारा, डबल लाइन के द्वारा, डबल डायमंड के द्वारा या डबल रेक्टेंगल के द्वारा। तो आपका जवाब क्या होगा वीक एंटिटी सेट के लिए? जवाब होगा डी, डबल रेक्टेंगल के द्वारा। अब देखिए कुछ वापस से थ्योरी देखते हैं। कंपोनेंट ऑफ ER Diagram क्या है। ईआर मॉडल जो है उसमें एंटिटीज आती है, एट्रीब्यूट्स आते हैं, रिलेशनशिप आते हैं, ये सारी चीजें आती हैं। एंटिटी का मतलब क्या मानते हैं? एंटिटी का मतलब होता है एक ऑब्जेक्ट, एक फिजिकल एग्जिस्टेंस जो भी रख रहा है वो एक एंटिटी है, और उसका जो ग्रुप जो है वो आपका एंटिटी सेट कहलाता है। अब आता है स्ट्रॉन्ग एंटिटी। स्ट्रॉन्ग एंटिटी के बारे में मैंने आपको बताया था, जिसके पास एक प्राइमरी की होती है जो किसी और पे डिपेंड नहीं रहती है, वो आपकी स्ट्रॉन्ग एंटिटी कहलाती है। और वीक एंटिटी का मतलब होगा जो डिपेंड रहती है स्ट्रॉन्ग एंटिटी के ऊपर, जैसे कि employee will be identified entity type for dependent, which mean it is a strong entity type. Weak entity type जो भी होगा वो डबल रेक्टेंगल के द्वारा रिप्रेजेंट होगा, और उसका जो रिलेशनशिप है वीक एंटिटी टाइप का, और वो आइडेंटिफाइंग किसके द्वारा होता है? स्ट्रॉन्ग एंटिटी टाइप के द्वारा, जिसको हम लोग आइडेंटिफाइंग रिलेशनशिप कहते हैं, और उसे हम डबल डायमंड के द्वारा दिखाते हैं। अब आते हैं हम लोग एट्रीब्यूट के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहला की एट्रीब्यूट, जो भी हमारी प्राइमरी की होती है वो हमारा की एट्रीब्यूट होता है, और उसकी विशेषता क्या होती है? वो यूनिक होती है, वो not null होती है, वो ओवल शेप के द्वारा दिखाई जाती है, और उसमें अंडरलाइन क्या होती है, लाइंस करी हुई होती है। एक होता है कंपोजिट एट्रीब्यूट। कंपोजिट एट्रीब्यूट का मतलब होता है जो कई एट्रीब्यूट से मिलकर बनी हुई होती है, वो हमारी कंपोजिट एट्रीब्यूट कहलाती है। जैसे कि आप अगर बात करते हैं स्टूडेंट के एड्रेस की, अगर आप बात करें तो उसमें स्ट्रीट है, सिटी है, स्टेट है और कंट्री है, चार चीज़ों से मिलकर बना हुआ है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, कंपोजिट एट्रीब्यूट हो जाएगा। इसी तरह से मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट की अगर आप बात करते हैं तो इसका मतलब होता है जो कोई एट्रीब्यूट एक से ज़्यादा वैल्यू को रखता है तो वो आपका मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट कहलाता है। और इसका जवाब क्या होगा, फोन नंबर, क्योंकि आपके नंबर जो है वो एक से ज़्यादा हो सकते हैं। डिराइव्ड एट्रीब्यूट का मतलब क्या होता है, जब आप एक एट्रीब्यूट से दूसरे एट्रीब्यूट का पता लगा लेते हैं तो वो आपका डिराइव्ड एट्रीब्यूट कहलाता है। जैसे एज का पता आप डेट ऑफ बर्थ से पता लगा सकते हैं, उसको डैश डैश लाइन के द्वारा, ओवल शेप के द्वारा बनाया जाता है। मल्टी वैल्यू के दो कैसे होता है, एक ओवल के अंदर दूसरा ओवल होता है। कंपोजिट जो होता है उसमें एक ओवल के कई तीन पार्ट्स आपके डिवाइड कर दिए जाते हैं। तो शेप जरूर याद रखिएगा आप, उसके रिलेटेड थोड़े से हम एम सी क्यू कर लेते हैं। तो सबसे पहले एलिप्सिस रिप्रेजेंट, एलिप्सिस इसमें से किसको रिप्रेजेंट करता है, रिलेशनशिप सेट को, एट्रीब्यूट को, डिराइव्ड एट्रीब्यूट को या मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट को। तो जवाब क्या होगा आपका, एट्रीब्यूट को रिप्रेजेंट करता है। डायमंड किसको रिप्रेजेंट करता है, रिलेशनशिप सेट को, एट्रीब्यूट्स को, डिराइव एट्रीब्यूट को या मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट को। तो एट्रीब्यूट डायमंड शेप किसके लिए हो जाएगा? रिलेशनशिप सेट के लिए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है डबल इलिप्सिस जो है वो किसको रिप्रेजेंट करती है? तो डबल इलिप्सिस डिराइव्ड को, मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट को, total participation of entity in relationship और वीक एंटिटी सेट को। तो जवाब आपका क्या होगा? मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट को रिप्रेजेंट करती है। नेक्स्ट है रिलेशनशिप क्या होता है? रिलेशनशिप वन टू वन भी हो सकता है, वन टू मैनी भी हो सकता है, मैनी टू वन भी हो सकता है और मैनी टू मैनी हो सकता है। ये चार प्रकार के रिलेशनशिप हो गए। अब आता है जनरलाइजेशन। जनरलाइजेशन को आप ऐसे समझ सकते हैं, इनहेरिटेंस में जो कॉमन एट्रीब्यूट होते हैं जो आपके पेरेंट्स के अंदर होते हैं वो जो एट्रीब्यूट है वो जनरल एट्रीब्यूट होते हैं और वो एंटिटी जनरलाइज एंटिटी होती है। जैसे कि मान लो स्टूडेंट और टीचर दो आप एंटिटीज की बात अगर कर रहे हैं तो नेम, एड्रेस और ग्रेड वो स्टूडेंट का है, नेम, एड्रेस और सैलरी टीचर्स की है, बट उसमें नेम और एड्रेस जो है वो स्टूडेंट के लिए और टीचर के लिए कॉमन है। जनरलाइजेशन हुआ। इसका मतलब जनरलाइजेशन एक बॉटम अप अप्रोच है। अगर पूछा जाए कि जनरलाइजेशन कैसी अप्रोच है तो जरूर आप याद रखेंगे कि बॉटम अप अप्रोच है, जो कि दो या दो से अधिक लोअर लेवल के एंटिटी से टॉप लेवल के एंटिटी बनाती है और न्यू जनरलाइज एंटिटीज जो है वो वापस से कंबाइन होती है और लोअर लेवल की एंटिटी को क्रिएट करती है, वो जनरलाइजेशन की न्यू लेवल एंटिटी होगी। अब देखिए एक डायग्राम से आप समझेंगे, पर्सन जो है उसका नेम और एड्रेस है, is a, इसको रिप्रेजेंटेशन करने का तरीका है, एक स्टूडेंट को इनहेरिट हो रहा है, एक टीचर को इनहेरिट हो रहा है। स्टूडेंट में आ गया ग्रेड और टीचर के लिए आ गई सैलरी। अब आता है स्पेशलाइजेशन। स्पेशलाइजेशन हो गया जैसे टीचर के लिए सैलरी, स्टूडेंट के लिए क्या हो गया, ग्रेड हो गया। तो आप उसको डिवाइड कर देते हैं उसकी सब एंटिटी के अंदर और आप आप समझे कि ये रिवर्स प्रोसेस है किसका, जनरलाइजेशन का। और जनरलाइजेशन दो एंटिटी को मिलकर न्यू हाई लेवल एंटिटी बनाती है, जबकि स्पेशलाइजेशन एक टॉप डाउन प्रोसेस है। तो entity employee which can be further classified as sub entity, जैसे कि टेक्नीशियन, इंजीनियर, अकाउंटेंट, उसके अंदर वो कन्वर्ट कर देता है। जैसे कि एम्प्लॉय नाम से उसमें सैलरी नेम तो है, लेकिन उसे टेक्नीशियन, इंजीनियर, अकाउंटेंट, उसकी सर्विस होगी, प्रोजेक्ट हो गया, क्रेडिट डेबिट हो गया। तो एक तरह से जनरलाइजेशन और स्पेशलाइजेशन दोनों ही पार्ट है किसके, इनहेरिटेंस के, और ये पाए जाते हैं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में। और एक तरह से जो डिटेल्स है जो एंटिटी की जनरली हिडन रहती है किसके द्वारा, यूजर के द्वारा, और ये कंसेप्ट क्या कहलाता है, अब्स्ट्रैक्शन कहलाता है। अगर आपसे पूछा जाए पार्टिसिपेशन कंस्टेंट क्या होता है, तो आपको कहना चाहूंगा एक टोटल पार्टिसिपेशन होता है, एक पार्शियल पार्टिसिपेशन होता है। जो भी एंटिटी है जो रिलेशनशिप से रिलेटेड है वो टोटल पार्टिसिपेशन को रिप्रेजेंट करती है और डबल लाइन के द्वारा रिप्रेजेंट करती है। और पार्शियल पार्टिसिपेशन का मतलब होता है कि सभी जो एंटिटी है वो इन्वॉल्व नहीं होती है, तो इसको सिंगल लाइन के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। तो आप याद रखेंगे डबल लाइन मतलब टोटल और सिंगल लाइन मतलब पार्शियल पार्टिसिपेशन।
एम सी क्यू कर लेते हैं। The number of entities to which another entity can be related through a relationship set is called. बताएं क्या होंगे नंबर ऑफ एंटिटीज जो है, कमेंट बॉक्स में आप जवाब देंगे तो उसका जवाब क्या आएगा आपका, कार्डिनलिटी कहलाता है। नेक्स्ट है the relation brings from a E R model will usually be in, मतलब ये कह रहा है कि जो रिलेशन है जो कि ई आर मॉडल को यूज लिया जाता है उसमें कौन सा रहता है, third normal form, second normal form, first normal form और फोर्थ नॉर्मल फॉर्म। आपका जवाब क्या होगा, थर्ड नॉर्मल फॉर्म आप याद रखेंगे। उसके बाद में सेलेक्ट है ई आर मॉडलिंग तकनीक क्या है, एक लेफ्ट राइट अप्रोच है, एक बॉटम अप अप्रोच है, या टॉप डाउन अप्रोच है, या इनमें से कुछ भी नहीं है। तो ई आर मॉडलिंग टेक्निक क्या है आपके हिसाब से, कमेंट बॉक्स में जवाब लिखेंगे। जवाब होगा टॉप डाउन अप्रोच। उसके बाद ऐसा कौन सा प्रोसेस है जो एंटिटीज की डिटेल को हाइड करके रखता है, जनरलाइजेशन, अब्स्ट्रैक्शन, स्पेशलाइजेशन या नन ऑफ these. तो जवाब आपका क्या होगा, अब्स्ट्रैक्शन, जैसा कि मैंने लास्ट लाइन आपको अभी समझाई थी। उसके बाद में select from the following the multi value attribute. Multi value attribute क्या है आपके हिसाब से, जो एक से ज्यादा वैल्यू रखता हो, चाहे डेट ऑफ बर्थ है, नेम है, फोन नंबर है, ऑल ऑफ the mentioned है। तो जवाब आपका क्या होगा, जो एक से ज्यादा वैल्यू रखेगा वो है आपका फोन नंबर। नेक्स्ट है जो भी वीक एंटिटी सेट है जो ER Diagram में आप यूज कर रहे हैं उसके अंदर क्या है, बात क्या कर रहा है, एक तो प्राइमरी की की बात कर रहा है, one to many relationship set होना चाहिए, is not existent dependent on the dominant entity, और नेक्स्ट कह रहा है must not participate as a owner in identifying relation with another entity. तो जवाब आपका क्या होगा, जवाब आपका क्या होगा, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या कह रहे हैं, must be part of one to many relationship. जब भी वीक एंटिटी सेट की बात करेंगे तो one to many relationship set उसके अंदर होना चाहिए। तो ई आर मॉडलिंग टेक्निक क्या है आपके हिसाब से, टॉप डाउन है, बॉटम अप है, लेफ्ट राइट है, तो जवाब आएगा ए। और वही है number of entities, which entity can be associated by relationship set क्या होगा, बी। बी का मतलब क्या हो गया, कार्डिनलिटी। रिकर्सिव रिलेशनशिप का मतलब क्या होता है, एक एंटिटी खुद से ही जुड़ी हुई हो, या सब टाइप एंटिटी से जुड़ी हो, या आर्कीटाइप एंटिटी से हो, या इंस्टांस से हो, तो जवाब क्या होगा, इटसेल्फ होगा। जनरलाइजेशन प्रोसेस का फिर पूछा हुआ है, बॉटम अप अप्रोच कहलाएगा। तो ये आज आपका टॉपिक खत्म हुआ है जिसका नाम है ER Diagram. नेक्स्ट जो टॉपिक हमारे सिलेबस का है वो है डेटा मॉडल्स, जो कि नेक्स्ट वीडियो में हम लोग करेंगे।